नमस्कार, HimachalExamHub में आपका स्वागत है। आज दिनांक 22 नवंबर 2022 और आज मॉर्निंग शिफ्ट में कंडक्ट करवाया गया था पेपर हमीरपुर बोर्ड द्वारा, HPSSC Hamirpur द्वारा Workshop Instructor Machinist का ये पेपर था, जिसका पोस्ट कोड है 993, 993 इसका पोस्ट कोड है। तो इसकी हम GK section, Indian GK, current affair discuss करेंगे इस वीडियो में। तो आइए देखते हैं इसका हिमाचल जीके का सेक्शन। क्वेश्चन नंबर 81, हिमाचल प्रदेश के ऊना जिले के दक्षिण में कौन सा जिला स्थित है? तो यह जिला स्थित है बिलासपुर। डी इसका सही आंसर होगा। Next question 82, how many district Himachal Pradesh had in 1967 AD? उन्नीस सौ सतासठ में हिमाचल प्रदेश में कितने जिले थे? तो उन्नीस सौ सतासठ में थे हिमाचल प्रदेश में 9 जिले। 82 का सी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन 83, निम्न में से कौन सा से स्थान सतलज के तट पर स्थित है? Which of the following place are located on the bank of Sutlej? तो 83 का सही आंसर है डी, यह सभी। Next question 84, the sub divisional headquarter of Pangi valley is at? Pangi घाटी का उप मंडल मुख्यालय कहाँ पे है? तो ये है आपका किल्लर में। 84 का सी सही आंसर होगा। Next question 85, during 1857 revolt Chamba Raja Shri Singh, अठारह सौ सतवंजा की क्रांति के दौरान चंबा राजा श्री सिंह, तो इसका 85 का सही आंसर होगा आपका सी, ने अंग्रेजों की सहायता के लिए मियां अवतार सिंह के नेतृत्व में सैन्य टुकड़ियां डलहौजी भेजी। ये इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 89, उतबी ने अपनी पुस्तक तारीख यामिनी में नगरोट को कहा, तो इन्होंने 86 का सही आंसर है आपका सी, भीमनगर कहा। Next question 87, who was given with Rajgir as a jagir by Maharaja Ranjit Singh in 1828 AD? अठारह सौ अट्ठाईस, अट्ठाईस में महाराजा रणजीत सिंह द्वारा जागीर के रूप में राजगीर किसे दिया गया था? तो 87 का सही आंसर है आपका सी, हीरा सिंह को दिया गया था। Next question 88, in which year Lord Mayo visited Chamba princely state? Lord Mayo ने किस वर्ष चंबा रियासत की, अ, रियासत की यात्रा की? तो ये की थी आपकी 1871 में। ए इसका सही आंसर है। Question number 89, in which year Himachal Pradesh was provided with territorial council? किस वर्ष हिमाचल प्रदेश को क्षेत्रीय परिषद प्रदान की गई? तो 89 का सही आंसर है आपका बी, 1956 में। Next question 90, चौहारा कहाँ का प्रसिद्ध नृत्य है? Chauhara is a famous dance of, तो ये है फेमस डांस आपका किन्नौर और महासू का। 90 का ए सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 91, हिमाचल प्रदेश में दुर्गा काली मंदिर कहाँ स्थित है? Where is the Durga Kali temple located in Himachal Pradesh? तो ये है आपका सराहन में। सी इसका सही आंसर है 91 का। नेक्स्ट क्वेश्चन 92, चंबा कस्बे के लिए पहला जल विद्युत स्टेशन प्रारंभ हुआ था। The first hydro electric station was commissioned for Chamba town is, तो ये हुआ था 1910 में, 1910 में। नेक्स्ट क्वेश्चन 93, किस देश की सहायता से सतलुज वाटरशेड प्रोजेक्ट प्रारंभ किया गया? तो इसका सही आंसर मुझे पता नहीं है, मैं इसका बता नहीं सकता। जब आंसर की आएगी तब इस क्वेश्चन को मैं कमेंट बॉक्स में पिन करके बता दूंगा। अगर आपको पता है तो आप कमेंट करके बता देना। Question number 94, which is the most literate district of Himachal Pradesh? Himachal Pradesh का सर्वाधिक साक्षर जिला कौन सा है? तो ये है आपका हमीरपुर। 94 का डी सही आंसर है। Next question 95, where is central bee research centre located? केंद्रीय मधुमक्खी अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो 95 का सही आंसर है आपका बी, किन्नौर में। नेक्स्ट क्वेश्चन 96, हरिप्रसाद चौरसिया खालिस्तान के विख्यात वादक हैं, तो ये हैं बांसुरी के। ये पिछले जो कल, अ, पेपर हुआ था, अ, संडे वाले दिन, मेरे ख्याल से स्टेनोटाइपिस्ट या अकाउंटेंट, उसमें आया था ये क्वेश्चन, हरि, अ, अ, हरिप्रसाद चौरसिया, ऐसा मुझे थोड़ा याद है कि पता नहीं आया होगा शायद। क्वेश्चन नंबर 97, मेडन क्वीन किसका उपनाम था? तो ये था आपका क्वीन एलिजाबेथ फर्स्ट का। 97 का सी सही आंसर है। Question number 98, who among the following persons is called desert fox? निम्न व्यक्तियों में से कौन डेजर्ट फॉक्स कहलाता है? तो 98 का आपका सही आंसर है बी, जनरल रोमेल, बी इसका सही आंसर है। Next question 99, Nobel prizes are given in how many fields? Nobel पुरस्कार कितने क्षेत्रों में दिए जाते हैं? तो 99 का सही आंसर है आपका बी, 6 क्षेत्रों में। नेक्स्ट क्वेश्चन 100, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है आपका ल्यूसाने में, ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हंड्रेड, अ, एक सौ एक, the term duck is associated with, duck पद किस से संबंधित है? तो ये संबंधित है आपका क्रिकेट से। 101 का डी सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 102, किसने कहा बच्चा आदमी का पिता है? Who said child is the father of man? तो 102 का सही आंसर है आपका सी, ये कहा था विलियम वर्ड्सवर्थ ने। 102 का सी सही आंसर है। Next question, who is the author of Freedom at Midnight? Freedom of Midnight का लेखक कौन है? तो 103 का सही आंसर है आपका डी, डी लेपी एरे और एल कॉलिंस। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन एक सौ चार, समाज के बिना मनुष्य या तो पशु है या ईश्वर, यह किसने कहा? तो ये कहा था अरस्तु ने। 104 का डी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन 105, विश्व प्रसिद्ध खजुराहो मूर्तियां अवस्थित हैं, तो ये अवस्थित हैं आपकी मध्य प्रदेश में। 105 का डी सही आंसर होगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन 106, the National Design Institute is located at, राष्ट्रीय डिजाइन संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है आपका 106 का आपका सही आंसर है सी अहमदाबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन 107, अठारह सौ सत्तावन में प्रथम भारतीय विश्वविद्यालय खुला। The first Indian university opened in 1857 was in, तो 107 का सही आंसर है आपका बी कलकत्ता में। नेक्स्ट क्वेश्चन 108, the oldest Hindu epic is, सबसे पुराना हिंदू महाकाव्य है, तो सबसे पुराना है रामायण। 108 का ए सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन 109, which is the greatest archipelago on the globe, विश्व पृथ्वी पर सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा है? तो 109 का सही आंसर है आपका ए इंडोनेशिया द्वीप समूह। नेक्स्ट क्वेश्चन 110, विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है आपका जुलाई 11 जुलाई को। 110 का बी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन 111, in which state is Ganesh Utsav celebrated, Ganesh Ganesh उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है आपका महाराष्ट्र में। बी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन 112, कथक शास्त्रीय नृत्य है, Kathak is a classical dance of, तो ये है आपका उत्तर भारत का। बी इसका सही आंसर 112 का। नेक्स्ट क्वेश्चन 113, किमोनो किस देश की वस्त्र शैली है? Kimono is a dress style of which country, तो ये है आपकी जापान की। 113 का सी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन 115, white lily is the emblem of, white lily किसका प्रतीक है? तो यह प्रतीक है आपका 114 का सही आंसर है आपका ए इटली। नेक्स्ट क्वेश्चन 115, पेसो किस देश की मुद्रा है? Peso is the currency of, तो ये करेंसी है आपकी मैक्सिको की। 115 का डी सही आंसर है। Question number 116, Gulf War was fought between, खाड़ी युद्ध किन के बीच लड़ा गया था? तो ये लड़ा गया था आपका इराक, अमेरिका और सहबंध सेनाओं, Iraq, America and allied forces. D इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन 117, Konark temple is dedicated to, Konark मंदिर किसको समर्पित है? तो ये समर्पित है आपका सूर्य को। एक सौ सतारह का डी सही आंसर होगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन 118, the earth summit was held in June 1992 at, जून उन्नीस सौ बानवे में पृथ्वी सम्मेलन हुआ था, तो ये हुआ था आपका रियो डी जेनेरो में। सी इसका सही आंसर है 118 का। नेक्स्ट क्वेश्चन 119, which is not a member of NATO, कौन सा नाटो का सदस्य नहीं है? तो इनमें से अगर हम देखें तो इनमें से नाटो का सदस्य नहीं है स्वीडन। 119 का बी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन 120, which is not associated with UNO, कौन सा संयुक्त राष्ट्र संघ यूएनओ का सदस्य नहीं है? तो 120 का सही आंसर है आपका D, ASEAN. Next question 121, Alaknanda और भागीरथी मिलती हैं, Alaknanda and Bhagirathi meet at, तो ये मिलती हैं आपकी देव प्रयाग में। बी इसका सही आंसर है। Next question 122, on which river is the Bhakra Nangal project built, Bhakra Nangal परियोजना किस नदी पर निर्मित है? तो ये निर्मित है सतलुज नदी पर। ये काफी बार क्वेश्चन पेपर में आता है। 122 का डी सही आंसर होगा। Question number 123, which state has the highest density of population, किस राज्य में उच्चतम जनसंख्या घनत्व है? तो ये है आपका बिहार में। सी इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 124, कौन सा ग्रह अपने अक्ष पर पूरब से पश्चिम की ओर घूमता है? Which planet rotates on its axis from east to west, तो ये शुक्र घूमता है ईस्ट टू वेस्ट और बाकी सारे प्लैनेट वेस्ट टू ईस्ट घूमते हैं। Next question 125, the Great Barrier Reef is located in, Great Barrier Reef स्थित है, तो ये स्थित है आपकी 125 का सही आंसर है आपका ए, पैसिफिक ओशियन में। Next question 126, the granary of Harappa was made of, Harappa में अन्न भंडार बने होते हैं, तो ये बने होते हैं केवल ईंटों से। 126 का ए सही आंसर है। 127, the first Europeans to come to India were, Bharat आने वाले प्रथम यूरोपियन थे, तो ये थे पुर्तगीज। डी इसका सही आंसर है। Next question 128, the capital of Kadamba kings was, Kadamba राजाओं की राजधानी थी। तो जो इनमें से इन्होंने 128 में ये ऑप्शन दे रखे हैं, तो इनमें से जो वाराणसी है, वाराणसी की जगह होना था आपका बनवासी, बनवासी होना था इसका वाराणसी की जगह। तो इसमें तो बाकी तो तीनों है नहीं, तो वाराणसी और बनवासी एक दूसरे मिलते हैं, शायद मिसप्रिंट हो गया होगा ल-, इनके, अ, छापने में, तो इसका सही आंसर बी ही होगा।
पर बारह, वाराणसी की जगह होगा बनवासी, और बाकी तो है नहीं। Next question 129, Mahatma Gandhi was born in, Mahatma Gandhi का जन्म हुआ था तो ये हुआ था पोरबंदर में। डी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन 130, इन 1908 Bal Gangadhar Tilak was imprisoned for 6 year and sent to. 1908 में बाल गंगाधर तिलक को 6 वर्ष का कारावा-, कारावास दिया गया और खालिस्तान भेज दिया गया, तो उन्हें भेज दिया गया मांडले में, मांडले की जेल में। 130 का डी सही आंसर है। Next question 131, under whose advice the president of India declares emergency under article 352। किसकी सलाह पर रा-, भारत के रा-, राष्ट्रपति अनुच्छेद 352 के अधीन आपातकाल घोषित कर सकते हैं? तो ये कर सकते हैं कैबिनेट। बी इसका सही आंसर है। Next question 132, which of the following is the guardian of the public purse. लोक, अ, निधि का संरक्षक निम्न में से कौन, कौन, कौन है? तो ये है CAG, controller and auditor general of India. Question number 133, Panchayati Raj was started in the country in. देश में पंचायती राज प्रारंभ हुआ तो ये हुआ 1959 में। सी इसका सही आंसर है। Question number 134, RBI issues currency note under the, under the minimum reserve system. C इसका सही आंसर होगा 134 का। Next question 135, a rolling plan is a plan for. Rolling plan खाली स्थान के लिए एक प्लान है, तो ये था आपका एक वर्ष के लिए। 135 का ए सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 136, इंसुलिन is secreted in. तो जो इंसुलिन है वो स्रावित होता है, ये होता है पैनक्रिया से। डी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन 137, ऑन ऑनकोजिन किसके लिए उत्तरदायी है? ऑनकोजिन इज रिस्पॉन्सिबल फॉर, तो ये रिस्पॉन्सिबल है कैंसर के लिए। डी इसका सही आंसर है। 138, oranges are rich sources of. नारंगी किसके समृद्ध स्रोत है? तो 138 का सही आंसर होगा आपका D, vitamin. Question number 139, tiredness is felt on the top of the mountains because of, because of low pressure outside the body. 139 का डी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन 140, what fraction of a floating iceberg remains inside water. प्लावी हिमशैल का अधिकांश अंश जल के भीतर रहता है, तो ये रहता है आपका डी इसका सही आंसर होगा 0.9। 141, Bashi channel which was in the news recently is part of which state in the Pacific Ocean. Bashi channel जो हाल ही में समाचारों में था, प्रशांत महासागर में किस जल संयोजी का हिस्सा है? तो 141 का सही आंसर होगा आपका बी।
लयूनोज जल संधि। Next question 142, which bloc has recently agreed to create an open international climate club? कौन सा ब्लॉक हाल ही में ओपन इंटरनेशनल क्लाइमेट क्लब के निर्माण के लिए सहमत हुआ है? तो 142 का सही आंसर है आपका B, G seven. Next question 143, which racing driver won the British Grand Prix 2022? किस रेसिंग ड्राइवर ने ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स 2022 जीता? तो 143 का सही आंसर है आपका A, Carlos Sainz. 144, where is the large Hadron Collider, the world most powerful particle collider located? Hadron, large Hadron collider विश्व का सर्वाधिक शक्तिशाली कण कोलाइडर कहाँ स्थित है? तो 144 का सही आंसर है आपका सी, जिनेवा में। Next question 145, which country has recently announced the discovery of 31 billion, uh, million metric tons of gold deposit? किस देश ने हाल ही में 31 मिलियन मीट्रिक टन स्वर्ण निक्षेपों के खोज की घोषणा की है? तो ये की है आपके युगांडा ने। 145 का बी सही आंसर होगा। तो ये हमने पूरा GK Section डिस्कस कर लिया। Workshop Instructor Machinist जिसका पोस्ट कोड है 993। तो आप Telegram group ज्वाइन कर लें, तो Telegram group पे मैं इसकी पीडीएफ डाल दूंगा जब भी आंसर की आएगी। तो at the rate HimachalExamHub के नाम से Telegram group है और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं Telegram group का लिंक डाल दूंगा, तो वहाँ से आप डाउनलोड फिर कर सकते हैं। तो ये फर्स्ट पार्ट था और ये मैं नेक्स्ट पार्ट में इसके सेकंड पार्ट में लाऊंगा जो आपके, ए, रीजनिंग, हिंदी और इंग्लिश का सेक्शन रहेगा सेकंड पार्ट में, वो मैं थोड़े देर में लाऊंगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो, हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।